देखिए क्वेश्चन में आपके पास क्या है, थोड़ा सा चेंज ये है कि जो फोर बीइंग आपको पी क्यू लाइन दे रखी है वो 195 डिग्री दे रखी है, ठीक है, 30 मिनट्स। बैक बेयरिंग सब सही है। आपसे पूछा है determine the correct bearing of line of close traverse P Q R S T P, the reading are as follow and by the station affected by the local attraction. तो आपको क्या करना है, जब भी आपसे लोकल अट्रैक्शन का अफेक्शन पूछा जाए तो क्या करेंगे, फोर बियरिंग बैक बेयरिंग का जो डिफरेंस है वो यदि वो आपको 180 डिग्री नहीं आएगा तो इसमें लोकल अट्रैक्शन का अफेक्शन होगा, ठीक है। देखो जा ध्यान से, <clears throat> मैं आपसे बोलता हूं कि फोर बियरिंग, फोर बियरिंग माइनस के बैक बियरिंग कितना आ रही है, सबसे पहले वाला 178 डिग्री 30 मिनट्स, और क्यू आर लाइन का 177 डिग्री, फिर 178 डिग्री 15 मिनट्स, 182 डिग्री, 177 डिग्री 15 मिनट्स। तो इस केस में क्या हुआ है, इस केस में जो क्या होगा, इस केस में जो मेरे पास फोर बियरिंग बैक बियरिंग का डिफरेंस आ रहा है वो it is not equal to, it is not equal to plus minus के 180 डिग्री। तो जो सारे सारे स्टेशन वो क्या होंगे, लोकल अट्रैक्शन से अफेक्टेड होंगे, सारे स्टेशन अफेक्टेड होंगे, ठीक है। तो फिर वही काम करना है जो हम करते हुए आ रहे हैं। तो मैं लिखूंगा all stations are affected by, all stations are affected by, affected by local attraction, local attraction से अफेक्टेड होंगे सारे स्टेशन, ठीक है। तो अब क्या है कि हमें इसके अंदर यदि क्लोज ट्रावर्स के अंदर करेक्ट बियरिंग कैलकुलेट करनी है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इंक्लूडेड एंगल को कैलकुलेट करेंगे, जो हम करते हुए आ रहे हैं पहले से। तो क्या करूं मैं, मैं पहले एंगल ए कैलकुलेट कर लेता हूं। तो क्या मेरे पास 195 डिग्री 30 मिनट्स माइनस के 57 डिग्री, बस ये रहेगा, कितना रहे 138 डिग्री 30 मिनट्स। एंगल बी कितना आ रहा है, तो मैं क्या बोलूँगा 73 डिग्री 30 मिनट्स माइनस के 17 डिग्री, कितना हो गए 56 डिग्री 30। एंगल सी angle C के लिए मेरे पास क्या करना पड़ेगा, थर्टी सिक्स डिग्री तो मेरे पास यही है ही, फिफ्टी मिनट्स माइनस के two fifty degree thirty minutes plus three sixty degree करना पड़ेगा आपको। कितना आ रहा है? One forty five degree forty five minutes. Angle D बता दो एक बार। तो angle D के लिए मेरे पास क्या होगा, डी कहाँ निकाल रहा हूँ मैं, मतलब करे जा रहा हूँ करे जा रहा हूँ। <laughs> Angle P, angle Q, angle R, S. तो मेरे पास क्या है, टू सिक्सटी सिक्स डिग्री करूंगा मैं, फोर्टी फाइव मिनट्स माइनस के two one four degree thirty minutes, कितना आ रहा है? Fifty two degree fifteen minutes. Angle S आ गया मेरे पास। angle T निकाल लूँ अब मैं, तो two thirty four degree fifteen minutes minus के eighty four degree forty five minutes, कितना आ रहा है? One forty nine degree thirty minutes. ठीक है, आपको यहाँ पे इन सबको देख के समझ में आ रहा है कि जो ऑल angle है वो क्या है, एस टी एक्सटीरियर है, इंटीरियर है, क्योंकि सारी सबकी वैल्यू क्या है, वन एटी से कम ही आ रही है, तो सारे angle मेरे पास क्या है, इंटीरियर angle होंगे। यदि आप ट्रैवर्स को घुमाएंगे, बनाएंगे भी, तो ट्रैवर्स मेरे पास एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा। ठीक है, एंगल्स चेक कर लो सर, angle सही आ रहे हैं ये सारे? बच्चे बोल रहे हैं angle चेक कर लो एक बार, तो चेक कर लो बेटा, अभी चेक कर लो। ठीक है, अब क्या करूं, इन सबका समेशन कर दूं क्या? Angle P plus angle Q plus angle R plus angle S plus angle T, कितना आ रहा है ये? Five forty two degree thirty minutes. तो मेरे पास क्या है, ये मेरे पास एक्चुअल सम है। मैं आपसे पूछूं कि यदि आपसे पूछूं कि बताओ कि जो थ्योरेटिकल सम होगा वो क्या होगा, तो आपको पता है सारे angle मेरे पास इंटीरियर angle है और सबका समेशन मेरे पास फाइव फोर्टी के आसपास ही आ रहा है, तो मैं क्या करूंगा, टू वन माइनस के फोर इंटू नाइन्टी डिग्री। कितने नंबर ऑफ ट्रावर्स है मेरे पास, मतलब लाइन कितनी है ट्रावर्स के अंदर, पाँच है, दो गुना पाँच माइनस के चार इंटू नाइन्टी, ठीक है, तो छः, फाइव फोर्टी डिग्री हो गया मेरे पास ये।
क्लियर है? <clears throat> ऐसे ही करके आना है पेपर में, आसान है, सब कुछ आसान है। आरसीसी भी आसान है। हम्म, प्रैक्टिस है बस आरसीसी में। देखो जो सब्जेक्ट मैं आपको पढ़ा रहा हूँ वो आपको एग्जाम में बहुत कम टाइम में ज़्यादा नंबर देंगे, ठीक है, मैं आपको ये बता रहा हूँ। तो वो आपके ऊपर डिपेंड कर रहा है। एक लड़का है, उसने स्लैब का डिज़ाइन छोड़ दिया है पेपर में, और जब भी उसके नंबर ढाई सौ आए हैं, ठीक है, तो आप समझ जाओ कि जो बच्चे आरसीसी में स्लैब डिज़ाइन को इतना बड़ा समझते हैं कि स्लैब डिज़ाइन तो छोड़ के आएँगे नहीं, तो डिपेंड करेगा कि दूसरा, दूसरा क्वेश्चन कौन सा है। तो वो अंडरस्टैंडिंग आपके अंदर खूब डेवलप होनी चाहिए क्वेश्चन को देख के। छः क्वेश्चन होंगे, उसमें से पाँच करने हैं, अब वो पाँच कौन से करने हैं <clears throat> वो आपको खुद समझ में आ जाएगा। मेहनत ज़्यादा है पर आरसीसी में, है ना, कुछ गलती हो गई कहीं पे तो फिर <laughs> चलें आगे, ये सबका हो गया। अब मैं क्या करूँ, मुझे पता है कि जो मेरे पास एरर है वो एरर क्या होता है, मेजर्ड वैल्यू माइनस के ट्रू वैल्यू होती है, ठीक है। आप सीधा करेक्शन भी निकाल सकते हैं, बट मैं इसलिए करता हूँ इससे आप समझ में आ जाएगी मैं कर क्या रहा हूँ यहाँ पे आपको समझाने के लिए। तो मेजर वैल्यू कितनी है मेरे पास, 542 डिग्री 30 मिनट्स। ट्रू वैल्यू कितनी है मेरे पास, 540 डिग्री। तो क्या ये मेरे पास 2 डिग्री 30 मिनट्स का मेरे पास क्या एरर नहीं आया? तो यदि मैं आपसे पूछूँ करेक्शन बताओ कितना होगा, तो क्या होगा मेरे पास माइनस के एरर के बराबर होगा। तो क्या है मेरे पास माइनस के 2 डिग्री 30 मिनट्स हो जाएगी, ठीक है। तो मैं पूछूँगा करेक्शन पर बियरिंग या पर एंगल मैं निकालना चाह रहा हूं, तो कितना होगा, माइनस के 2 degree 30 minutes divide by 5। क्या है मेरे पास माइनस के 30 सेकंड नहीं हो गया, 30 मिनट्स सॉरी, ठीक है। तो पर स्टेशन पे या पर एंगल पे आपको क्या करना पड़ेगा, इतने का करेक्शन लगाना पड़ेगा। तो मैं पूछूँ करेक्ट एंगल कितने होंगे फिर आपके पास, करेक्टेड angle, angle P कितना था स्टार्टिंग में मेरे पास, वन, 138 डिग्री ही था,
नहीं sir, one thirty eight thirty
138 degree 30 minutes था, उसमें से आपने 30 मिनट माइनस कर दिया, 138 डिग्री हो गया, ठीक है। angle Q 56 डिग्री 30 मिनट्स था, 30 मिनट्स में माइनस कर दिया आपने, 56 डिग्री हो गया। Angle R 145 degree 45 minutes था, उसमें से आपने 30 मिनट्स माइनस कर दिया तो 145 डिग्री 50 मिनट्स हो गया। Angle S 52 degree 15 minutes, उसमें से आपने 30 मिनट्स माइनस कर दिया, कितना हो गया? 51 degree 45 minutes. Angle T 149 degree 30 minutes, उसमें से आपने 30 मिनट्स माइनस कर दिया, कितना हो गया? 149 डिग्री। ठीक है, अब इसी के हेल्प से क्या करना है, बियरिंग कैलकुलेट करनी पड़ेगी। ठीक, सबने हो गया वैसे, कर लिया सबने? अब देखो क्या है कि क्वेश्चन का करने का तरीका वही है कि आपको पता है कि सारे सारे जो स्टेशंस हैं वो आपके लोकल अट्रैक्शन से अफेक्टेड हैं, तो जो लीस्ट डिफरेंस दिखाएगा क्या वहीं से हम क्लियर क्लियरेंस करते चलेंगे? कैसे? देखो आपके पास पी क्यू लाइन है, क्यू आर लाइन है, आर एस है, एस टी है, टी पी है। मैं आपसे पूछूँ फोर बियरिंग बैक बियरिंग का जो डिफरेंस है वो 180 डिग्री के पास में कौन सा है? ठीक है, ऐसा मत सोचना, एक बच्चा बोला था कि सर क्या हमेशा पी क्यू ही रहेगा या पहला स्टेशन ही रहेगा, कोई सा भी हो सकता है यार। वो 178 डिग्री 30 मिनट्स मेरे पास सबसे पहले आ रहा है, सबसे पास में आ रहा है आपके पास 180 डिग्री से, तो हम यहीं से क्या करेंगे, यहीं से आपका स्टार्टिंग करेंगे। वही मतलब है कि लोकल अट्रैक्शन सबसे कम अफेक्टेड होगा उसी से हम स्टार्टिंग करेंगे। एग्जाम्पल दूं? <laughs> छोड़ो एग्जाम्पल नहीं देता। <clears throat> एग्जाम्पल तो आपको पता ही है लोकल अट्रैक्शन से अफेक्टेड का। हाँ नहीं तुम क्लास में नहीं आए थे उस दिन, मुझे लग रहा है। हाँ हाँ भाई चुप हो जाओगे पीछे वाले, क्या हो गया? तो मैं लिखूंगा line P Q, line P Q is least affected by, affected by local attraction.
लोकल अट्रैक्शन, ठीक है। लाइन पी क्यू मेरे पास क्या होगी, वो लीस्ट अफेक्टेड होगी आपके लोकल अट्रैक्शन से, तो हम वहीं से स्टार्टिंग करेंगे। पी क्यू लाइन से हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है। पी क्यू लाइन से मैं स्टार्ट करूंगा। कितना आ रहा है मेरे पास फोर में बैक बेयरिंग का डिफरेंस, 178 डिग्री 30 मिनट्स आ रहा है, ठीक है। मेरे पास क्या है, मेरे पास मेजर्ड वैल्यू है, ठीक है। यदि मैं आपसे करेक्शन कैलकुलेट करूं इसका, correction for P Q line, तो आप क्या बोलोगे, 178 डिग्री 30 मिनट्स माइनस के 180 डिग्री, कितना हो गया ये, 1 डिग्री 30 मिनट्स, वो भी माइनस का क्या, हाँ वो सही बात है। देखो मैं आपको ये दिखाना चाह रहा हूँ कि करेक्शन आप डायरेक्टली भी निकाल सकते हैं, लेकिन जो करेक्शन का फॉर्मूला है वो आप ध्यान रखेंगे हमेशा। क्या फॉर्मूला होता है, ठीक है, ट्रू वैल्यू माइनस के मेजर्ड वैल्यू। ट्रू वैल्यू वो वैल्यू है जो हमें चाहिए, वो क्या चाहिए, फोर बी बैक का डिफरेंस कितना चाहिए, 180 डिग्री चाहिए। ये आपके पास क्या है, 178 डिग्री 30 मिनट्स, कितना गया ये, 1 डिग्री 30 मिनट्स, ठीक है। अब ये जो मेरे पास करेक्शन आया, ये फोर बेयरिंग बैक बेयरिंग दोनों में लगाना पड़ेगा ना, तो मैं लिखूंगा correction per bearing for P Q line कितना हो जाएगा, 1 degree 30 minutes divide by 2, क्या ये आपके पास 45 मिनट हो गया, ठीक है। अब निकाल लो, फोर बी निकाल लेते हैं हम जल्दी जल्दी। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने के चांसेस ज़्यादा हैं, तो इसको अच्छे से कर लेना, ठीक है। तो मैं लिखूंगा <clears throat> so fore bearing, fore bearing of line P Q कितना दे रखा है आपको, 195 डिग्री 30 मिनट्स। इसके अंदर क्या करो आप, 45 कितना हो गए, 196 डिग्री 50 मिनट्स, ठीक है। आप इसकी बैक बेयरिंग निकाल सकते हैं, back bearing of line P Q कितना हो जाएगा भाई, 196 डिग्री 50 मिनट मेरे पास ये है, उसमें से आप 180 डिग्री माइनस कर दीजिए, 16 डिग्री 50 मिनट्स। अब बस आपका काम बन गया। अब ठीक है, आप इसके अंदर माइनस भी कर सकते थे। ठीक है, जो क्वेश्चन में आपको क्या दे रखी है, बैक बेरिंग दे रखी है, उसमें से आप 45 मिनट्स माइनस कर दीजिए, तब भी आंसर यही आने वाला है। बहुत से बच्चों को डाउट ये हो गया था कि सर आपने जो पहले निकाला था क्वेश्चन करवाया था, जो ईएससी 2020 में क्वेश्चन आया हुआ है, क्वेश्चन नंबर 13, उसमें क्या था ना, उसमें आपके पास ये करेक्शन की जो वैल्यू है ना वो नेगेटिव आ गई थी। फिर आप बोल रहे थे सर नेगेटिव यहाँ पे स्टार्ट लगाओ या यहाँ पे आपका पॉजिटिव लगाओ। मेरा मेन कंसेप्ट ये होता है कि हमें दोनों का डिफरेंस क्या करना है, 180 डिग्री करना है। ठीक है, और मैंने हर जगह चेक कर लिया, तुम्हारे जाने के बाद भी चेक किया मैंने कि भाई क्या कर सकते हैं उसमें। मोस्ट फेवरेबल कंडीशन ये है कि फोर बेरिंग में ना आप ऐड ही करो। ठीक है, फोर बेरिंग में आप ऐड ही करो और बैक बेरिंग में माइनस ही करो, चाहे आपके पास करेक्शन पॉजिटिव है नेगेटिव है, करेक्शन पर बेरिंग पे लगा रहे हैं हम। वो पी क्यू लाइन में आपकी फोर बेरिंग बैक बेरिंग में डिफरेंस आ ही जाएगा माइनस प्लस का, तो ये जरूरी थोड़ी है कि आपको फोर बेरिंग पे प्लस ही लगाना था, लेकिन अब मैं बोल रहा हूँ कि आपको जरूरी है, ठीक है, कि आपको प्लस फोर बेरिंग में ही लगाना है। ठीक है, तभी क्वेश्चन आपका सही हो पाएगा, वरना फिर क्या होगा, एंगल आपके गड़बड़ा जाएँगे। मान लो आपने क्या किया, आपने स्टार्टिंग में नेगेटिव ले लिया, करेक्शन आपकी फोर बेरिंग की लाइन में आपने नेगेटिव ले लिया, तो ये वैल्यू कुछ अलग आएगी, और जो आपके पास बैक बेरिंग है वो आपने प्लस वन एट्टी डिग्री करके ले लिया, तो दोनों का डिफरेंस तो मेरे पास आ गया फोर बेरिंग बैक बेरिंग का वन एट्टी डिग्री, लेकिन जो एंगल आएँगे वो सब अलग आएँगे फिर। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि स्टार्टिंग में क्या करना है, आपको प्लस लेके ही करना है। ठीक है, क्लियर सर, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो गया था, अब क्लियर हो गया बेटा? एक बच्चा बोल रहा है मुझे रात को फ़ोन कर रहा है एक बजे, सर मुझे नींद नहीं आएगी यदि आपने मुझे बताया नहीं है अभी, मैंने फिर भी नहीं बताया। <laughs> मैं कहा चल कोई बात नहीं, जग जाए एक दो दिन। <clears throat> ठीक है, तो मेरे पास क्या पी क्यू लाइन निकल गई। अब क्या करेंगे, एंगल क्यू मैं निकाल लेता हूं मैं। एंगल क्यू है मेरे पास क्या, fore bearing of, fore bearing of Q R minus के back bearing of P Q. Angle Q कितना था मेरे पास, जल्दी बता दो आप। 56 degree. Fore bearing of Q R मुझे निकालना है, बैक बेरिंग कितने मेरे पास, 16 डिग्री 50 मिनट्स। तो fore bearing of Q R कितनी आ गई मेरे पास, 72 डिग्री 50 मिनट्स। ठीक है, अब निकाल लेते हैं back bearing. Back bearing of 180 degree plus के 72 डिग्री 50 मिनट्स, कितना आ गया ये, 252 डिग्री 50 मिनट्स। क्लियर है मिस्टर रावत, आपको सही में आ रहा है?
ये मिस रावत है। चलिए हो गया मेरे पास एंगल क्यों, जो मेरे पास क्यू आर लाइन है उसका मैंने कैलकुलेट कर लिया है। अब मैं क्या करूँगा, ऐसे ही वही हमें घिसैया करना है, ठीक है। कुछ तो कंसेप्ट है नहीं इसमें, अब <laughs> सिर्फ लिख के जाओ, लिख के जाओ। angle are बता दो, fore bearing of R S minus back bearing of, back bearing of Q R. Angle R कितना है ये आपको निकालना है। Back bearing of Q R निकाल चुके हैं हम पहले ही, 252 डिग्री 15 मिनट्स। तो फोर बियरिंग कितना आ गया मेरे पास यहाँ पे,
Thirty seven degree
37 degree
thirty
30 minutes. Back bearing निकाल लो फिर इसकी,
two one seven degree
217 डिग्री, ठीक है। तो बस आपको समझ जानी है यहाँ पे कि आपको पता है कि यदि इसको इधर लेके जाओगे तो ये वैल्यू कितनी आएगी, 180 से बड़ी आएगी, तो 180 से माइनस कर दीजिए इसको, सिंपल कंसेप्ट है, ठीक है। आगे बहुत ज़्यादा आ रही है वैल्यू ये वाली, कितनी आ रही है इधर ला, लाओगे तो इसको इधर कितनी 360 ज़्यादा आएगी, तो फिर क्या करोगे, 360 माइनस कर दीजिए, ठीक है। अब आगे चलूँ, angle आओगे मेरे पास, angle S कर लेते हैं, fore bearing of S T minus के back bearing of, back bearing of R S. Angle S कितना मेरे पास,
fifty one degree forty five one degree
50 45 minutes. Fore bearing of S T मुझे कैलकुलेट करनी है, minus back bearing of R S हम निकाल चुके हैं कितना, 217 डिग्री 30 मिनट्स। कितना आ रहा है,
two sixty nine degree
269 डिग्री 15 मिनट्स। एस टी का हो गया मेरे पास। अब आप क्या करें, angle टी निकाल लो, फोर बियरिंग, अब बैक बियरिंग भी निकाल लो, इसकी कितनी होगी, back bearing of S T कितना हो गया ये भाई, 269 डिग्री तो मेरे पास ये है ही, इसमें से आप 1 डिग्री माइनस कर दीजिए, कितना आ रहा है,
eighty nine degree eighty nine degree
89 डिग्री 15 मिनट्स। अब angle टी निकाल लो, Fore bearing of TP minus के back bearing of, back bearing of S T. Angle T कितना था?
One thirty thirty nine
149 degree. Fore bearing of TP मुझे कैलकुलेट करना है। Back bearing of S T
thirty nine degree
89 degree 50 minutes. कितना आ रहा है fore bearing of TP?
Two thirty eight degree fifteen minute
Two,
two thirty
238 degree
fifteen
15 minutes. क्या आप यहाँ से बैक बेयरिंग निकाल सकते हैं? 238 डिग्री 50 मिनट्स माइनस के 180 डिग्री, कितना आ गए?
fifty eight degree fifteen
58 degree
fifteen
50 minutes. आप है ना एंगल ए से भी, एंगल जो मेरे पास पी है उसको भी आप निक-, निकाल के चेक भी कर सकते हैं कि जो आपकी जो फोर बेयरिंग आई है वो आपकी करेक्ट आई है या नहीं आई है। ठीक है, तो मैं वो भी दिखा देता हूँ चेक करने के लिए आपको। तो अब क्या करेंगे, एंगल पी भी निकाल लो एक बार। एंगल पी मेरे पास क्या होगा? Fore bearing of P Q minus के back bearing of TP line. Angle P कितना मेरे पास?
one thirty
138 degree. Fore bearing मैं निकालना चाहता हूँ एक बार ऑफ क्यू आर माइनस के बैक बेयरिंग ऑफ टीपी कितना मेरे पास? 58 डिग्री 15 मिनट्स। कितना आ रहा है fore bearing?
one nine
196। Second minute में दिक-, दिक्कत है ना, हो जाता है कभी भी ऐसा। आ गया देखो ये, तो यहाँ से आपका चेक भी हो गया है कि जो आपने किया है वो सही किया है। अब मान लो एग्जाम में यहाँ जाके चेक गलत हो जाए तो ठीक है <laughs> जबरदस्ती लिख दो सर एंगल आर बता दीजिए, 366 आ रहा है, एंगल आर आ रहा है 366। इसमें इसको प्लस करेंगे, वैल्यू 360 ज़्यादा आएगी, 360 माइनस कर दो, ये आएगी वैसे वैल्यू 37 डिग्री 30 मिनट्स। चेक करके दिखाना जरूरी है क्या? नहीं जरूरी है, ठीक है, बट अपनी, अपनी संतुष्टि के लिए कि हमने जो एग्जाम में क्वेश्चन आया था 20-25 नंबर का हमने सही किया है, उसके लिए हाँ, यदि आप एग्जाम में गलत कर दो तो ये ईगो प्रॉब्लम मत दिखाना कि मैं तो सर्वे का धुरंधर हूँ, अब तो मैं सही करके दिखाऊँगा, ऐसे टाइम खराब हो जाएगा, आगे निकल जाना, ठीक है। फिर जब बाद में टाइम बचे, वैसे टाइम बचेगा नहीं लेकिन बचता है तो एक बार देख लेना कि कहाँ गलती करी है आपने, ठीक है। इसको आप इसको नोट डाउन कर लीजिए एक बार जल्दी।
सर एक बार सब वैल्यू मिलवा लो भाई। ऑनलाइन वाले बच्चों को ज़्यादा डाउट रहते हैं, ऑफलाइन में बच्चों डाउट नहीं है। उसके दो ही कारण हो सकते हैं, क्या क्या? ऑल क्लियर है? मतलब इनकी बीटेक में बैकिंग लगी है। लो बेटा देख लो, एंगल क्यू भी देख लो तुम, पहले ये देख लो तुम, तुम्हें यहाँ भी दिक्कत हो सकती है ना। लो पहले ये चेक कर लो एंगल। चलिए जिनका हो गया है ना वो क्वेश्चन नंबर 16 ट्राई करो जाएगा एक बार। सौरभ सिंह राजपूत, बताओ बेटा, ये वैल्यू आपके पास आ रही है, angle P, angle Q, angle R, angle S, angle T, सबका बराबर आ गया, जो यहाँ पे आ रहा है वही आ रहा है। अब क्या करा आपने, फिर आपने करेक्शन निकाल लिया, फिर आपने fore bearing back bearing calculate कर लिया लाइन पी क्यू की, क्या ये वैल्यू आपकी बराबर आ रही है जो यहाँ पे लिखी हुई है, ठीक है। फिर आपने एंगल क्यू से, फिर आपने एंगल क्यू से फोर बेयरिंग क्यू आर की और बैक बेयरिंग क्यू आर की कैलकुलेट कर ली है, ये आपकी दोनों यही आ रही है। फिर आपने एंगल आर से फोर बेयरिंग बैक बेयरिंग आपके आर एस की कैलकुलेट कर ली है, ये दोनों यही आ रही है। फिर आपने एस टी की कैलकुलेट कर ली है, तो फिर ये दोनों यही आ रही है। Fore bearing of T P आपने कैलकुलेट कर लिया, बैक बेयरिंग ऑफ टी पी, ये मेरे पास ये आ रहा है। और लास्ट में मैंने एक चेक भी लगा दिया, ये चेक करने के लिए जो हमने काम किया है क्या वो सही है या गलत है।